और कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि सभी अच्छे होंगे। अब देखिए, एक डाउट आता है जो UPPCS की तैयारी शुरू कर चुके हैं या तैयारी शुरू करने वाले हैं, दोनों को एक डाउट तो जरूर आता है कि UPPCS की तैयारी मुझे ट्वेल्थ करने के बाद शुरू करनी चाहिए या पहले ग्रेजुएशन पूरी कर लूं, BA, BSc, BCom, BSc nursing पहले कर लूं, उसके बाद तैयारी शुरू करूं। मतलब आपके पास यहां पर दो ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन है आफ्टर ट्वेल्थ, बारहवीं के बाद। दूसरा ऑप्शन है आप बीए करें, मतलब ग्रेजुएशन लेवल पर, आप अंडर ग्रेजुएट लेवल पर कोई भी डिग्री कर रहे हैं उसके बाद करें, जिसमें बीए, बीएससी, बीकॉम सारी डिग्रियां शामिल हैं। तो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन हैं, दोनों ऑप्शन में से सबसे अच्छा ऑप्शन कौन सा रहेगा, इस चीज को क्लियर कर लो। क्लियर नहीं करोगे, डाउट रहेगा, डाउट रहेगा तो आपका टाइम बर्बाद होगा। तो इसलिए एग्जाम से रिलेटेड जितने भी डाउट आए उनको जरूर क्लियर करो, क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करो। डाउट क्लियर हो जाएंगे तो सारी चीजें साफ हो जाएंगी। अब देखिए, आफ्टर ट्वेल्थ किन लोगों को तैयारी शुरू करनी चाहिए और फिर ग्रेजुएट लेवल पर अपनी डिग्री कंप्लीट हो जाने के बाद किनको तैयारी शुरू करनी चाहिए। देखिए, मैं डायरेक्ट पॉइंट पे आता हूं। आफ्टर ट्वेल्थ जो आपकी तैयारी है वो उन लोगों के लिए करनी चाहिए जो बीए करना चाह रहे हैं, बीकॉम करना चाह रहे हैं, बस। और जिनको ऐसा लगता है कि मुझे अपने ग्रेजुएशन में एक ऐसी डिग्री करनी है जिससे मुझे आगे इसमें अच्छा फ्यूचर मिल जाए, तो फिर मैं उनके लिए सजेस्ट करता हूं कि पहले आप अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लें। क्योंकि अगर मान लीजिए आपने बीटेक में एडमिशन ले लिया, बीएससी में एडमिशन ले लिया और उसमें भी टाइम ना दे पाए और UPPCS के लिए भी टाइम ना दे पाए सही से, तो दिक्कत आएगी। आपको टाइम देना ही पड़ेगा। अगर बीटेक करते हैं उसमें इतना अच्छे से टाइम दें कि UPPCS में सिलेक्शन हो या ना हो, लेकिन बीटेक के बाद आप इंजीनियर बन के अच्छे से काम कर पाए। ऐसा ना हो कि केवल नाम के लिए डिग्री पूरी की है और उधर आप पीसीएस के लिए भी समय नहीं दे पाए हैं। तो मेन चीज ध्यान रखें कि अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे एक ऐसी डिग्री करनी है जिससे मेरा आगे अच्छे से फ्यूचर तैयार हो और जो डिग्री में ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, जैसे मैंने बताया बीटेक है, बीएससी नर्सिंग है और बीएससी है, बीएससी में मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है या कोई और सब्जेक्ट है, इसमें अगर आप वास्तव में सही से आप तैयारी करेंगे, आप सही से उस डिग्री को कंप्लीट करेंगे तो उसमें आपको अच्छे तरीके से टाइम देना पड़ेगा। और जब आप टाइम उसमें देंगे तो फिर पीसीएस में नहीं दे पाएंगे, क्योंकि टाइम तो आपके पास वही है। तो इसलिए अगर आप ऐसे कोर्स करें तो मेरी राय यही है कि पहले उनको कंप्लीट कर लें। हाँ, बस थोड़ी सी हैबिट डाल लें कि न्यूज़पेपर पढ़ें, थोड़ा बहुत कभी कभार टाइम मिल जाए तो अपना जीएस लेवल पर भी देख लें। जैसे कि बीए है, आप बीए करते हैं, आप बीए चाहे एक सब्जेक्ट से करें, दो से करें, तीन से करें, अगर आपका टारगेट UPPCS है तो वही सब्जेक्ट लें जो UPPCS के लिए भी सही रहे या UPPCS के एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। जैसे आपका हिस्ट्री हो गया, आपका पॉलिटिकल साइंस हो गया, आपका जियोग्राफी हो गया, आपकी इकोनॉमी हो गई, ये ऐसे सब्जेक्ट हैं जो पीसीएस के एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, आपसे प्रीलिम्स एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, मेंस एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, और जब आप इंटरव्यू देने जाते हैं वहां पर भी पूछे जाते हैं। तो ऐसे सब्जेक्टों को अगर आप बीए में ले लेते हैं तो अच्छा रहेगा। आफ्टर ट्वेल्थ ही आप तैयारी शुरू कर दें और बीए करते रहें। दूसरी चीज बता दूं कि केवल बीए करने के बाद भी आपके पास टीचिंग लाइन में, मतलब केवल बीए के बेस पर टीचिंग लाइन में आपके पास ऑप्शन रहता है। आप बीए करें, अब तो बीए करने के बाद जो अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है इसमें बीए करने के बाद आप डायरेक्ट पीएचडी भी कर सकते हैं। डायरेक्ट पीएचडी कर लेंगे, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आपके पास ऑप्शन रहेगा, आप टीचिंग लाइन में भी जा सकते हैं, अच्छी सैलरी दी जाती है वहां पर, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इसलिए आप ये मत कहना कि मैं केवल बीए अगर कर लिया तो मेरे लिए गवर्नमेंट जॉब, मतलब ये जो पीसीएस है, यूपी पुलिस है, इसके अलावा कोई ऑफर नहीं होगा, इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं होगा। तो बीए कर लेते हैं तब भी ऑप्शन है, बीएससी कर लेते हैं तब भी ऑप्शन है। बस फर्क क्या है, बीएससी करेंगे तो उसके लिए आपको ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, बीटेक करेंगे तब भी ठीक है, और बीएससी नर्सिंग करेंगे तब भी। ये सारे कोर्सेस ऐसे हैं, इनके लिए ज़्यादा समय देने की ज़रूरत है। इनमें जो आपके सब्जेक्ट होंगे उसमें UPPCS में बहुत नामात्र का रोल होता होगा, तो उसमें आपको दिक्कत आएगी कि आप इसकी तैयारी अलग करेंगे, उसके लिए कुछ अलग पढ़ेंगे। तो इसलिए अगर आप ट्वेल्थ के बाद जो तैयारी अपनी शुरू करना चाहते हैं तो आप बीए करें, और बीए में भी वो सब्जेक्ट लें जो UPPCS में पूछे जाते हैं।